आज की वीडियो में कंपर करने वाला हमों वोड की वो दो स्मार्ट वाचे जिनमेंसे एक है Bord Wave Call Plus और दूसरी है Bord Wave Flex Connect Bord Wave Call Plus को श्राम परले लाँच हो चुकी है और Bord Wave Flex Connect 3 March को लाँच होगी तो इस वीडियो में कंपर करने वाले हमें इन दोनों स्मार्ट वाचिस के सेट वे साइड फीजर और आपको बताएंगे कि आपके लिए कौन सी बैस रहेगी, कन्फीज होने की कोई जरूद नहीं है, तो इस वीडियो में लास तक मैं रहे हैं, लेस्ट गेट स्टाड़ अब अब अगर मैं इन दोनों स्मार्ट वाचिस के वारे हम बात करूं तो दोनों की दोनों वाचिस के आपको सेम डिजाइन देखने को मिल जाएंगे, दोनों इस रेक्टेंगल शेप में आ जाती हैं, साइड में दोनों वाचिस के आपको एक एक बटन देखने को मिलेगा, और multiple color option दोनों में available है अगर मैं आप build की बात करूँ तो board wave call plus आपको polygarminate build में मिलती है और board wave flash connect आपको metallic finish के साथ मिलती है हाला कि metallic finish का मतलब भी वही होता है यह polygarminate build की watch है और finish metallic है अब अगर मैं इन दोने smart watches की display की बात करूँ जो कि same to same है इन दोनों watches में 1.83 inches की display दी गई है जिसके साथ 5.5 minutes की brightness मिल जाती है दोनों का effect solution to 14 to 284 है और दोनों ही watches 2.5D curved glass के साथ आ जाती है और दोनों watches की display के लिए 100 plus watch basis का support मिलता है साथ में आप customize कर सकते हो तो वाई यहां तक तो वाई दोनों watches भी कुछ same to same लग रही है मुझे बट मैं बात कर लेता हूँ difference के बारे में जो की यहां आपको मिल जाएगा यानि की Bluetooth calling में क्योंकि आपको call plus में advanced Bluetooth calling का support दिया गया है जो कि single chip बर्क करती है और साथ में ENX technology मिल जाती है ताकि कि आपका calling experience है वो काफी smooth हो सके और flex connect में आपको एक normal सी Bluetooth calling मिल जाएगी अब अगर मैं दोनों smart watches के sport mode की बात करूं तो दोनों watches में आपको inbuilt तो थोड़े ही sport mode मिल जाएगे 10-15 तक बट इसमें आप cloudly app के थूरू 700 sport mode का support मिल जाता है दोनों में तो आप import करो और sport mode enjoy करो मतलब ऐसे आपको इतने sport mode की क्या ही जरूत पढ़ने वाली है मेरे साब से तो और दोनों में ही आपको voice strength का support मिल जाएगा जिनको आप एक टच पे ही activate कर सकते हो सारे के सारे health rated sensor मिलने वाले हैं सारे के social media handles के smart notification मिल जाएगे दोनों smart watches पे और utility features का support भी अब अगर मैं IP rating की बात करना हूँ तो दोनों इक watches में आपको IP68 का water and dust resistance मिल जाता है और last में अगर मैं bet lab की बात हूँ तो दोनों में आपको 7 दिन का bet lab मिलेगा जो की calling में एक दिन जाला जाला दो दिन दे देगा अब मैं last में conclusion की बात करना हूँ तो call plus आपको 2 रुपेगी price point पे मिलती है वहीं flex connect 15 रुपेगी price point पे मिल जाती है तो वाई ये 500 रुपे का फरक के भल एक चीज़ पे है आपकी Bluetooth calling पे यदि आपके पास 500 रुपे जाता है और आप एक Bluetooth अच्छा चाहते हो तो आप call plus की तरफ जा सकते हो और ये आपको Bluetooth calling का feature इतना यूज नहीं करना पड़ता है कभी कभा करना पड़ता है तो आप call plus ले सकते हो क्योंकि दोनों के दोनों watch ये वीडियो देखने के पाद यदि आपको इलू बाच लिने चाहते है आपको